नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अरविंद और स्वागत करता हूं आप सभी दोस्तों का अपने इस यूट्यूब चैनल rvind SangaM में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप एक यूट्यूब क्रिएटर हैं तब आप वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं और वीडियो को आपको अपलोड करनी पड़ती है। दोस्तों वीडियो अपलोड करने से पहले आपको सबसे पहले वीडियो को एडिट करना पड़ता है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि अगर आप वीडियो को एडिट करना नहीं जानते हैं और अगर आप जानते भी हैं तो किस प्रकार से आपको एडिट करना है, क्या तरीका है, आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं। दोस्तों लगभग लगभग जो भी यूट्यूब क्रिएटर हैं सभी लोग मोबाइल का ही इस्तेमाल करते हैं और मोबाइल से एडिट करने के लिए क्या तरीका है और कौन से एप्लीकेशन एडिट करना होता है और कौन सा एप्लीकेशन सबसे ज़्यादा बेस्ट है, आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ। दोस्तों अगर आप भी अपनी यूट्यूब को मोबाइल से ही मैनेज करते होंगे, मोबाइल के लिए सबसे बेस्ट एप्लीकेशन जो है वो है Kinemaster. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको Kinemaster से किस प्रकार से एडिट करना है कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ। सो दोस्तों वीडियो में स्टार्ट से एंड तक बने रहेगा, वीडियो को जरा सा भी स्किप ना करिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर ले कर ले और पास में आ रहे बेल आइकन को भी ऑल नोटिफिकेशन पर जरूर से प्रेस करें ताकि फ्यूचर की आने वाली सारी इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों Kinemaster एप्लीकेशन से वीडियो को एडिट करने के लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर से Kinemaster एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है और उसके बाद में ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल करके आ जाता है। आपको यहाँ पर क्रिएट न्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और अगर आप एक यूट्यूब के लिए सिलेक्शन करना चाहते हैं तो आपको फर्स्ट वाले 16 और 9 जो लिखा हुआ है इस वाले रेशियो पर आपको रहने देना है और आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर एक इमेज का सिलेक्शन करना होगा। इमेज वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ से कोई भी एक इमेज को सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर अपने स्क्रीन पर क्लिक कर देना है इस वाले ऑप्शन पर। जैसे ही आप अपने इमेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपको अपने इमेज को साइज को जो है उसको बढ़ा लेना है। 2-3 मिनट 5 मिनट जितने मिनट का आपका वीडियो उतने मिनट की साइज को आपको सबसे पहले फिट कर लेना है। जब आपका अगर कम भी होता है बाद में आप अपने इमेज को भी बढ़ा सकते हैं। जैसा कि मैं अभी लगभग 3 मिनट की जो वीडियो वीडियो का जो साइज है, इसका जो इमेज है उसकी साइज को फिट कर चुका हूँ। उसके बाद में आपको लेयर वाले ऑप्शन पर आ जाना है, मीडिया वाले ऑप्शन पर सेक्शन पर चले जाना है। उसके बाद में जहाँ पर भी आपका जो वीडियो है जो रखा है हुआ उस वीडियो को आपको सिलेक्शन कर लेना है। तो उस वीडियो को सिलेक्ट कर लेने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको उस वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में ओके कर देना है, आपका वीडियो आपके सामने आ जाता है। अपने वीडियो के ऊपर क्लिक करना है, उस प्रकार से अपने डिस्प्ले के अनुसार में अपने वीडियो को सेट कर लेना है।
अगर आपका वीडियो जो भी है आगे से या पीछे से कहीं से भी ख़राब है, उसको आप एक मिनट, दस सेकंड, बीस सेकंड जो भी एडिट करना चाहते हैं, इस प्रकार से अपने वीडियो के ऊपर क्लिक करके कुछ इस प्रकार से अगर आपको आगे से कट करना है तो आप राइट साइड में क्लिक करेंगे, अगर आपको पीछे की तरफ से कट करना है तो आपको लेफ्ट साइड में क्लिक करना है। इस प्रकार से अपने वीडियो को आप कट कर सकते हैं और उसके बाद में सही से सेट कर सकते हैं। अपने वीडियो के ऊपर इस प्रकार से आप क्लिक करते हैं, लेफ्ट साइड में आ जाते हैं, आपका वीडियो आपके स्टार्टिंग से ही शुरू हो जाता है। उसके बाद में अगर आपको दूसरा वीडियो ऐड करना है तो आप जहां पर आपका वीडियो एंड होता है उसी के साथ में जो लाइन दिख रही है उस लाइन को ले जाना है साथ में। उसके बाद में फिर से लेयर वाले ऑप्शन पर जाना है, फिर से मीडिया में जाना है, फिर से आपको नई वीडियो को सिलेक्शन कर लेना है। दूसरी वीडियो को सिलेक्ट करने के बाद आप इसको भी अपने स्क्रीन पर अच्छे से सेट कर लेना है। उसके बाद में ऐसे भी आप चेक कर सकते हैं कहाँ से कट करना है। अगर आपको सब कुछ सही लगे तो आप रहने दीजिए, अन्यथा आपको कट करना है तो आप कट कर सकते हैं। उसके बाद में अगर आपको किसी भी चीज़ को अपने वीडियो में हाइड करना है, जिसे ब्लर बोला जाता है, तो आपको लेयर वाले ऑप्शन पर जाना, इफेक्ट में चले जाना है। उसके बाद में बेसिक इफेक्ट वाले ऑप्शन पर जा करके आप कोई सा भी एक ब्लर वाला ऑप्शन ले सकते हैं। अगर आप सेकंड वाले ब्लर ऑप्शन को लेते हैं तो आपको कोई भी चीज़ अगर आप हाइड करते हैं तो बिल्कुल भी आपको दिखाई नहीं देती है। तो कुछ प्रकार से आप ब्लर कर सकते हैं। अगर आपको अपने वीडियो में कोई भी बैकग्राउंड म्यूजिक देनी है तो आप आईडी वाले ऑप्शन पर जाएंगे, यहाँ पर म्यूजिक को सिलेक्ट करेंगे और अपने जो भी बैकग्राउंड म्यूजिक है उसको आप दे सकते हैं। तो कुछ प्रकार से आप यहाँ पर बहुत सारी सुविधाएं दी गई हैं जिसकी मदद मास्टर Kinemaster की मदद से आप इन सारी सुविधाओं का लाभ ले सकते हैं। अगर आपको दोबारा से रिकॉर्ड करना है Kinemaster में जो भी वीडियो में है उसका नहीं, दूसरी चीज़ को आपको रिकॉर्ड करना है, तो आप रिकॉर्ड वाले सेक्शन पर जा करके इस पर क्लिक करके अपने वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं और बैकग्राउंड में जो भी रिकॉर्ड है आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। और उसके बाद में यहाँ पर बहुत सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं, आप बारी-बारी करके एक-एक का इस्तेमाल यूज कर सकते हैं और उसको देख सकते हैं। दोस्तों मैंने नॉर्मली आपको ये बता दिया किस प्रकार से Kinemaster से एडिट करना है। जब आप Kinemaster को ओपन करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारी सर्विस दी गई है जिसका आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर अगर आपको वीडियो को, अ, शेप करना है, आप एडिट कर चुके हैं, आपको एक बार चेक कर लेना है रिप्ले करके सारा कुछ डिटेल को। अगर आपको कुछ भी उसमें, अ, मिस्टेक लगती है तो आप उसको एडिट कर सकते हैं। अगर आपको सब कुछ सही है तो आपको एरो वाले ऑप्शन पर राइट साइड में ऑडियो के ऊपर जो एरो का आइकन दिया गया इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद में आप कितनी क्वालिटी में इसको, अ, सेव करना चाहते हैं, सात सौ बीस एच डी में या फिर चार सौ अस्सी या एक हज़ार अस्सी या चौदह सौ चालीस में, आप उसके ऊपर क्लिक कर देंगे, छोड़ देंगे। और उसके बाद में यहाँ पर जो राइट साइड में थर्टी लिखा हुआ है, ट्वेंटी फाइव पी ए एल लिखा हुआ है, तो आप थर्टी पर रहने देते हैं तो आपका वीडियो अच्छी क्वालिटी में ये सेव हो जाता है। उसके बाद में यहाँ पर लो हाई दिया गया है, इसको आप हाई रहने देते हैं। उसके बाद में यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो भी अबाउट है, अबाउट में आपका दिया गया आपका टोटल कितना एम बी का बन रहा है वीडियो। उसके बाद में आपको सेव वाले ऑप्शन पर इस प्रकार से सेव कर देना है तो आपका वीडियो आपके फ़ोन में सेव होने लगता है। मुझे सेव नहीं करना है, मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। तो कुछ इस प्रकार से आप Kinemaster में यूज कर सकते हैं, अपने वीडियो को एडिट कर सकते हैं।
Kinemaster जो है मोबाइल एप्लीकेशन के लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट एप्लीकेशन माना जाता है, क्योंकि सभी लगभग जो भी यूट्यूबर हैं सभी लोग इसी के बारे में बताए हुए हैं और इसी का Kinemaster का ही यूज करते हैं। तो Kinemaster सबसे बेहद ऐप है, एकदम अच्छा ऐप है, तो इसका आप यूज कर सकते हैं। दोस्तों I hope कि वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं किसी और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।